नमस्कार मित्रों, आज 101 दिन चैलेंज ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन में आपका स्वागत है। आपने उड़ते हुए रॉकेट को देखा होगा। रॉकेट जब आसमान में उड़ता है तो सबसे पहले वो अपने ग्रेविटी जो फोर्स है उसको तोड़ता है। हम सब के अंदर, हम भी अगर ऊंचाई पे पहुँचना चाहते हैं रॉकेट की तरह, हम कुछ नया करना चाहते हैं, कुछ नया बनना चाहते हैं, तो आप सबको ना आपकी ग्रेविटी ने, कंफर्ट जोन के ग्रेविटी ने तोड़ कर रखा है, पकड़ के रखा है, इसको एकदम जकड़ कर रखा है। आपको क्या करना है, आज से, आज से अपने उस ग्रेविटी जो फोर्स है जिसने आपको पकड़ के रखा है उसको तोड़ना है। आपकी बहुत सारी एनर्जी वहाँ पर लगने वाली है साहब, आपको रोज देखना है, एनर्जी आपको रोज भरपूर दिया जा रहा है, 24 घंटे तक आप जी सकते हैं, इतनी एनर्जी रोज आपको मिलती है नींद से उठने के बाद। लेकिन उस एनर्जी को आप कहाँ पर गवा रहे हैं, उस एनर्जी को आपको एनालाइज करना, उस एनर्जी को आपको चेक करना, उस एनालाइज, उसे आपको एक नया आकार देना, उस एनर्जी से आप, क्योंकि पैसा क्या है, एनर्जी है, माइंड क्या एनर्जी है। आपको देखना है, रोज चार सवाल अपने आप से पूछना है कि मेरा फिजिकल एनर्जी कहाँ पर जा रहा है, मेरा फिजिकल एनर्जी कहाँ पर जा रहा है मित्रों, मेरा मानसिक एनर्जी कहाँ पर जा रहा है, मन से जुड़ा हुआ एनर्जी मेरा कहाँ पर जा रहा है, मेरा इमोशन एनर्जी कहाँ पर जा रहा है, कौन सी ऐसी बातें हैं जो मुझे आके कटोच कर लेकर जाती है, मुझे डरा कर जाती है, मुझे बहका कर जाती है, आपका इमोशन एनर्जी। और आखिरी में आता है आपका स्पिरिचुअल एनर्जी कहाँ पर जा रहा है मित्रों। अपने इमोशनल, फिजिकल, मेंटली और स्पिरिचुअल एनर्जी कहाँ पर जा रहा है उसका ऑडिट कीजिएगा, क्योंकि ये चीज जो है ये अगर इसको सही एनालाइज किया गया तो आप अपने लक्ष्य को तो पाएँगे ही, और बहुत जल्दी आप महानता के, महानता के उस शिखर पर पहुँचने लगेंगे जहाँ पर आपको पहुँचना है। हर इंसान के अंदर महानता के बीज छुपे हुए हैं। ये 101 दिन जो चैलेंज ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन जो बनाया गया कोर्स, इसका मेन मकसद यही है मित्रों कि आपके अंदर के ग्रेटनेस को बाहर निकालना। आपने जो तीन लक्ष्य बनाए उसको पूरा हासिल करने के लिए ये पूरा प्रोग्राम यूट्यूब पर आपको दिया जा रहा है। और इसका मेन मकसद है आज, आज का जो मेन मकसद है, आज हमारा जो एनर्जी है आपको पूरी तरह से ऑडिट करना है, कहाँ पर जा रहा है वो एनर्जी, कहाँ पर हम मैं वेस्टेज कर रहा हूँ, क्योंकि हर एक इंसान के पास भरपूर एनर्जी है। एक बड़े उद्योगपति के पास जो एनर्जी है वही एक छोटे से कर्मचारी के पास भी एनर्जी है, लेकिन उस एनर्जी को आप कहाँ पर लगा रहे हैं, वही एनर्जी आपको बहुत बड़ा इंसान बना सकती है। तो आपने देखना है कि जिस तरह से रॉकेट है, रॉकेट जब उड़ता है तो कई सारी एनर्जी को वो, वो घसोड़ते हुए, उसको खींचते हुए आगे बढ़ता है, तब जाके वो ग्रेविटेशनल फोर्स को वो तोड़ता है। हम सब के अंदर आलस का ग्रेविटी छुपा हुआ है, हम सब के अंदर बुराई का, विकारों का, और न जाने कितने सारे आलस का, कितने सारे ग्रेविटी से हम घिरे हुए हैं। इन सब ग्रेविटी को अगर तोड़ना है तो अपने एनर्जी को संचित कीजिएगा। आप सबके अंदर भरपूर पोटेंशियल एनर्जी है मित्रों, बहुत सारी एनर्जी से आप भरे पड़े हैं, लेकिन उस एनर्जी को आपको सही जगह पे लगाना है।
आज एक प्रण के साथ इस वीडियो को आप बंद करना कि अपने एनर्जी को मैं संचित करूँगा, इस एनर्जी को मैं बचाऊँगा और उस एनर्जी का उपयोग सही जगह पे करूँगा, क्योंकि आपका दिमाग एक एनर्जी है, आपकी ज़िंदगी एक एनर्जी है। जितनी ज़्यादा एनर्जी होगी उतनी लाइफ बड़ी होगी। मैं प्रोफेसर डॉक्टर Dinesh Gupta यहाँ पर आपसे विदा लेता हूँ, लेकिन आपको फिर मिलूँगा एक नए वीडियो में। धन्यवाद।